Hello students, how are you? मैं RP VERMA वेलकम करता हूं आपका mother India law classes Shri Ganganagar में। स्टूडेंट्स, आप लोगों का contract first, contract second, law of tort, तीन पेपर आपके हो चुके हैं। आपने पिछली वीडियोस भी मेरी देखी होंगी। उसी क्रम में हम आज बात करते हैं बच्चों Family Law पार्ट फर्स्ट यानी Hindu Law की। इस पेपर में हमारे यूनिट वाइज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो आप थोड़ा एक बार देख लें, नोट करते जाएं इनको साथ के साथ। तो बच्चों जब Hindu Law स्टार्ट करें तो सबसे पहले आपको इस बात की नॉलेज होनी चाहिए कि हिंदू कौन है। यहाँ आप ये समझिए, जो आपका हिंदू मैरिज एक्ट 1955 है, अगर हम उसकी लैंग्वेज में जाएं तो जिस बच्चे के पेरेंट्स हिंदू हैं, बच्चा हिंदू है। माँ बाप में से कोई एक हिंदू है, बच्चे का ब्रॉटअप अगर हिंदू रिलीजन में हुआ है तो बच्चा हिंदू है। बाय रिलीजन जो है वो बच्चा हिंदू है, चाहे वो बौद्ध है, सिख है, जैन है, हिंदू है, लिंगायत है, शैवायत है, हिंदू है। प्रार्थना समाज, ब्रह्म समाज, आर्य समाज का फॉलोवर है, हिंदू है। इसी तरह से अगर कोई किसी दूसरी रिलीजन में नहीं आ-, होता, वो मुस्लिम नहीं है, क्रिश्चियन नहीं है, पारसी नहीं है, ज्यू नहीं है, तो वो हिंदू है। इसी तरह से यज्ञपुरुष दास वर्सेस मूलदास के मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, जिसमें जस्टिस गजेंद्र गडकर थे, उन्होंने भी ये कहा कि जो मोक्ष प्राप्ति को अपना अंतिम लक्ष्य मानता है और जो पुनर्जन्म में विश्वास करता है, who believes in salvation, who expects in rebirth, is Hindu. और ये दोनों ही बातें बच्चों हमारे वेदास में जुड़ी हुई हैं। तो जस-, जस्टिस गजेंद्र गडकर जी ने यह भी कहा था कि जिसका विश्वास वेदों में है वो हिंदू है। तो सवा-, शुरुआत आप इसी बात से कीजिएगा कि हिंदू कौन है। उसके बाद में आप देखिएगा फर्स्ट यूनिट के अंदर हमारे पास जो क्वेश्चंस हैं, पहला क्वेश्चन है आपका सोर्सेस का, बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपका। इसका, अ, कंप्लीट वीडियो जो है वो आपको मेरे इसी यूट्यूब चैनल पे, अ, अवेलेबल है, जिसका लिंक जो है वो मैं अभी आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगा।
तो सोर्सेज की अगर हम बात करें बच्चों तो हमारे सामने एंशिएंट सोर्सेस और मॉडर्न सोर्सेस दो पार्ट हैं। एंशिएंट सोर्सेस के अंदर श्रुति है, स्मृति है, कमेंट्रीज है, कस्टम्स हैं। इसी तरह से जो मॉडर्न सोर्सेस है उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जो हमारे जजमेंट्स हैं वो हम इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। लेजिस्लेशंस हैं जो हमारे गवर्नमेंट ने जो कानून बनाए हैं वो हम इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अलावा कॉमन लॉ जिसे अपन justice, equity and good conscience बोलते हैं, ये भी एक सोर्स है, मॉडर्न सोर्स। फिर दूसरा क्वेश्चन आपका स्कूल्स का बनता है। तो यहाँ पे हमारे पास दो स्कूल हैं, मिताक्षरा और दायभाग। आप सभी को मालूम है कि अगर हम साउथ की तरफ चले जाएं तो वहाँ पे आपको दायाभाग स्कूल के जो हिंदू हैं वो आपको मिलेंगे और बाकी जो है पूरे इंडिया में आपको मिताक्षरा मिलेंगे। हम सभी मिताक्षरा हैं, जो आप, मैं बोल रहा हूँ मैं भी मिताक्षरा हूँ, आप मेरी बात सुन रहे हैं आप भी मिताक्षरा हैं। जिस तरह से मोहम्मडन में शिया और सुन्नी दो स्कूल हैं, उसी तरह से हमारे भी यहाँ मिताक्षरा और दायभाग दो स्कूल हैं। इसके अलावा बच्चों एक चैरिटेबल एंडोमेंट का आपका क्वेश्चन बनता है। भाई आप कोई प्रॉपर्टी जो है वो किसी चैरिटेबल पर्पस के लिए, किसी रिलीजियस पर्पस के लिए गिफ्ट कर देते हैं, चाहे आप जीते जी गिफ्ट करें या उसको एक विल के थ्रू जो है गिफ्ट करें। तो यहाँ पे ये जो आपने एक इंस्टीट्यूशन क्रिएट किया है वो एंडोमेंट है। इसी एंडोमेंट से आपका एक और इंस्टीट्यूशन जुड़ा हुआ है जिसको अपन बोलते हैं देवस्थान। और उसी देवस्थान के जो मैनेजर होते हैं, जो जिन पर उस देवस्थान को चलाने का जिनका जिम्मा होता है, वो आपके शैबियत। तो फर्स्ट यूनिट के अंदर बच्चों सोर्सेज का क्वेश्चन है, स्कूल्स का क्वेश्चन है, एंडोमेंट का क्वेश्चन है। इसी तरह से फर्स्ट यूनिट के अंदर ही आपके पास हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की बात हो रही है, जहां पे एक क्वेश्चन आपका बनेगा कर्ता, कर्ता की पोजीशन क्या है। यहीं पे आपको ये भी बताना पड़ेगा कि क्या सिर्फ मेल ही किसी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का मुखिया या कर्ता हो सकता है या कोई विमेन भी हो सकती है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन आपके काम आएगा कि एक विमेन जो है वो भी, एक औरत जो है, एक हिंदू औरत जो है वो भी एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली या जॉइंट फैमिली की कर्ता हो सकती है। तो बच्चों इस तरह से अगर हम देखें तो फर्स्ट यूनिट के अंदर हमारे पास सोर्सेज का क्वेश्चन है, स्कूल का क्वेश्चन है, एंडोमेंट का क्वेश्चन है और एक कर्ता का क्वेश्चन है। अगर मैं यहाँ पे बात करूं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, तो अगर पेपर का एक जो लेवल है वो अच्छा हुआ तो आपको सोर्सेज में या कर्ता में से एक क्वेश्चन फुल फ्लैश मिल सकता है। शॉर्ट क्वेश्चन में वो शैबियत पूछ सकते हैं, महंत के बारे में पूछ सकते हैं, एसेंशियल्स ऑफ एंडोमेंट के बारे में पूछ सकते हैं, मिताक्षरा और दाया भाग के डिफरेंस के बारे में आपसे पूछ सकते हैं।
तो पार्सनरी प्रॉपर्टी क्या होती है इसके बारे में आपसे पूछ सकते हैं। और यहीं पे एक बहुत ही अच्छा टॉपिक फर्स्ट यूनिट के अंदर है बच्चों, pious obligation, doctrine of pious obligation. भी एक सन को, एक ग्रैंड सन को, एक ग्रेट ग्रैंड सन को कि ये ड्यूटी है कि वो अपने फादर, अपने ग्रैंडफादर या अपने ग्रेट ग्रैंडफादर के उन डेट्स को, उन कर्जों को जो उन्होंने घर के काम के लिए लिए होंगे, अपने परिवार के लिए लिए होंगे, उन कर्जों को वो चुकाए। तो ये भी एक शॉर्ट क्वेश्चन आप तैयार कर सकते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन में मैं आपको यही रिपीट करूंगा कि आप सोर्सेस का और कर्ता पे जो है वो आप अच्छा सा एक आंसर तैयार करें। सेकंड यूनिट की अगर हम बात करते हैं बच्चों, तो सेकंड यूनिट के अंदर हमारे पास हिंदू मैरिज जो है इसकी कंसेप्ट आती है। तो यहाँ पे क्वेश्चंस तो बहुत सारे बनते हैं। एक क्वेश्चन तो आपका सीधा साधा सा ये है कि whether Hindu marriage is a sacrament और ए कॉन्ट्रैक्ट। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि it is a quasi sacrament, है ना। तो ये एक तरह से पूरी तरह से अब अपन ये नहीं कह सकते कि ये सैक्रामेंट है, लेकिन एक कहीं ना कहीं कुछ पार्ट इसका सैक्रामेंट है और कुछ पार्ट इसको अपन यूं भी बोल सकते हैं कि एक कॉन्ट्रैक्ट, एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट की तरह है। सेक्शन थर्टीन बी की वजह से ऐसा लोग बोलते भी हैं। तो एक क्वेश्चन आप ये तैयार कीजिए कि क्या हिंदू विवाह एक संस्कार है या संविदा। मेरा ये मानना है कि जब तक सेक्शन सेवन की एप्लीकेशन है कि आप at the time of marriage आपको कोई सप्तपदी या कोई विवाह होम आपका करना जरूरी है, एक मतलब कोई सैक्रामेंट से कोई सेरेमनी आपको फॉलो करनी जरूरी है, जब तक सेक्शन सेवन है हम मैरिज को एक सैक्रामेंट ही मानेंगे। इसी चैप्टर के अंदर बच्चों हमारे पास हिंदू मैरिज एक्ट 1955 है, तो काफी लेंथी आपकी यूनिट ये है। तो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के अंदर आप देखिएगा, एक तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, various conditions of Hindu marriage, जिसमें आप सेक्शन फाइव की बात करते हैं, सेक्शन सेवन की बात करते हैं, सेक्शन एट की बात करते हैं। इसी में सपिंडा रिलेशनशिप की कंसेप्ट आ जाएगी, इसी में प्रोहिबिटेड डिग्री की कंसेप्ट आ जाएगी। तो एक क्वेश्चन हमारा ये बनता है, which are the essential conditions for a lawful Hindu marriage. इसी में सेक्शन नाइन का रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स का क्वेश्चन बनता है, दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना जिसको बोलते हैं। और इसी में आपका डाइवोर्स का क्वेश्चन बनता है बच्चों। डाइवोर्स के क्वेश्चन पे हस्बैंड और वाइफ को जो राइट्स मिले हुए हैं, जो कॉमन राइट्स हैं, उन पे क्वेश्चन मिल सकता है, या सेक्शन थर्टीन के क्लॉज टू के अंदर जो वाइफ को ग्राउंड जो राइट्स दिए गए हैं, जो ग्राउंड्स अवेलेबल हैं डाइवोर्स की ओनली वाइफ को, वो भी आपको यहाँ मिल सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम देखें बच्चों, तो यहाँ पे इस यूनिट के अंदर यानी कि सेकंड यूनिट के अंदर एक आपको अगर हिंदू मैरिज एक्ट की हम बात करें तो जो मैरिज की कंडीशंस का क्वेश्चन है वो मिल सकता है, रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स का क्वेश्चन है वो मिल सकता है, या फिर जो डाइवोर्स का क्वेश्चन है वो मिल सकता है। अगर अगर आप यहाँ सिलेक्शन करना चाहें तो मैं यही कहूँगा कि आप जो various conditions of Hindu marriage हैं और जो कॉमन ग्राउंड्स हैं डाइवोर्स के, लॉन्ग क्वेश्चन के लिए आप वो तैयार करें। इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चंस के अंदर आपसे वाइफ से वाइफ के ग्राउंड्स पूछे जा सकते हैं, क्रुएलिटी पे अलग क्वेश्चन आ सकता है, डाइजेशन पे अलग क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो कॉमन ग्राउंड्स आपके डाइवोर्स के हैं, आप वो तैयार करें। और एक मैरिज की जो कंडीशंस हैं उन्हें आप थोड़ा ध्यान से देखें। उसके अलावा जब हम थर्ड यूनिट की बात करें बच्चों, तो थर्ड यूनिट के अंदर हमारे पास हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 है। अब हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 की अगर हम बात करें तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं हमारे पास, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो हमारे पास दो क्वेश्चन है। एक तो ये कि हिंदू मेल यानी कि एक हिंदू व्यक्ति, हिंदू पुरुष के मरने के पश्चात उसकी संपत्ति जो है वो उसके उत्तराधिकारियों में कैसे बंटेगी। पहले क्लास फर्स्ट में जाएगी, उसमें 16 मेंबर है, कोई भी ना हो तो फिर आपकी क्लास सेकंड में जाएगी, वहां पे 9 एंट्रीज हैं, वहां पे भी कोई ना हो तो फिर एग्नेट्स के पास जाएगी, एग्नेट्स भी ना हो तो कॉग्नेट्स के पास जाएगी, और कॉग्नेट्स भी ना हो तो एस्किएट हो जाएगी, यानी कि वो सारी की सारी संपत्ति राज्य में चली जाएगी। तो अगर मैं हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 की बात करूं तो एक तो आपका हिंदू मेल के मरने पे उसकी प्रॉपर्टी, उसकी अगर वो बिना वसीयत किए, इंटरस्टेट बिना वसीयत किए हुए अगर उसकी डेथ हो जाती है तो किस तरह से वो प्रॉपर्टी उसके लीगल हेयर्स में जाएगी। इसी तरह से फीमेल पे भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि एक हिंदू फीमेल की अगर डेथ होती है तो उसकी प्रॉपर्टी जो है वो किस तरह से उसके लीगल हेयर्स में जाएगी। टाइम कम है तो मैं तो आपसे यही राय, आपको यही राय दूंगा कि हिंदू मेल, हिंदू पुरुष के मरने पर उसकी संपत्ति जो है वो किस तरह से उसके उत्तराधिकारियों में जाएगी, ये आप थोड़ा सा क्वेश्चन तैयार करें। और इसका पूरा एक वीडियो जो है वो मैंने अपने इसी यूट्यूब चैनल पे दिया हुआ है, उम्मीद करता हूं कि आपको उसका फायदा मिलेगा, जिसमें वो आपसे अलग से पूछा जा सकता है कि कब कोई पर्सन जो है वो सक्सेशन के लिए डिस्क्वालीफाई हो सकता है, है ना। फोर्थ यूनिट के अंदर अगर हम आए बच्चों तो फिर हमारे पास Hindu adoption and maintenance act 1956, fourth unit में अगर हम Hindu adoption and maintenance act की अगर हम बात करें 56, 1956 का है ये, तो यहाँ पे हमारे पास बच्चों दो लॉन्ग क्वेश्चन है। एक तो ये है कि मेंटेनेंस के क्या प्रोविजन है, और स्पेशली यहाँ पे हमसे पूछा जाता है वाइफ के जो भरण पोषण के अधिकार हैं वो क्या है। तो सेक्शन 18, 19 जो है ये आपको डिस्कस करना पड़ेगा Hindu adoption and maintenance act 1956 का। तो मेंटेनेंस का एक अच्छा क्वेश्चन आपको यहाँ मिल सकता है। मेंटेनेंस के अंदर आप ये भी ध्यान रखिए कि सिर्फ वाइफ नहीं, चिल्ड्रन और एज्ड पेरेंट्स जो है वो भी इसमें इंक्लूड हैं।
इसी तरह से बच्चों अगर खाली मेंटेनेंस पे बात आए तो हमारे मन में एक क्वेश्चन ये भी आता है कि क्या हस्बैंड को भी मेंटेनेंस मिल सकती है? तो बच्चों जो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 है उसका जब हम सेक्शन 24 और 25 देखते हैं तो वहां पे जो एलिमनी वर्ड है, एक मेंटेनेंस की फॉर्म है वो भी, तो अगर हम हस्बैंड की अगर बात करें तो हस्बैंड को भी इस तरह के राइट्स हैं, लेकिन हिंदू मैरिज एक्ट में है। ये जो आपका Hindu adoption and maintenance act 1956 है बच्चों, इसके अंदर जो राइट्स दिए हुए हैं वो सिर्फ वाइफ को, चिल्ड्रन को और पेरेंट्स को दिए हुए हैं, इसमें हस्बैंड आपका इंक्लूड नहीं है। तो अगर हम फोर्थ यूनिट के अंदर बात करें तो यहाँ पे मेंटेनेंस का एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आपको मिल सकता है। इसी में आपको अडॉप्शन पे भी जो है वो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि आप देखिएगा कि अडॉप्शन कौन ले सकता है और अडॉप्शन कौन दे सकता है, जिस बच्चे को हम अडॉप्शन में दे रहे हैं उसके रिगार्डिंग क्या कंडीशंस हैं और इस तरह के अडॉप्शन के क्या इफेक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे अडॉप्शन पे भी आपको क्वेश्चन मिलेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास फोर्थ यूनिट है बच्चों, यहाँ पे मेंटेनेंस और अडॉप्शन दो लॉन्ग क्वेश्चन है हमारे पास। अब एग्जामिनर जो है वो ऐसा कर सकते हैं कि इनमें से एक क्वेश्चन आपको लॉन्ग क्वेश्चन पूछ ले और एक क्वेश्चन आपको सेवन मार्क्स में पूछ ले। तो अडॉप्शन और मेंटेनेंस के अगर आप दोनों क्वेश्चन करके जाते हैं तो इसमें हमारा फायदा ही फायदा है। उसके बाद में अगर हम बात करें फिफ्थ यूनिट के अंदर बच्चों, तो फिफ्थ यूनिट के अंदर आपके पास Hindu minority and guardianship act 1956 है। इस एक्ट के अंदर अगर बात करें बच्चों तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि गार्जियंस कितने तरह के होते हैं। नेचुरल गार्जियन हुआ, टेस्टामेंट्री गार्जियन हुआ, डी फैक्टो गार्जियन हुआ, डी जीरो गार्जियन हुआ, इस तरह की गार्जियंस हैं और उनकी पावर्स क्या हैं। इसी तरह से इसी फिफ्थ यूनिट के अंदर आपका पार्टीशन का है। जैसे मान लीजिए फैमिली के अंदर जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी को आपस में बहन भाइयों में जो डिवाइडेशन होती है वो किस तरह से होगी, तो एक आपका पार्टीशन का क्वेश्चन है फिफ्थ यूनिट के अंदर। आपके पास इसी फिफ्थ यूनिट के अंदर एस्टैब्लिशमेंट ऑफ फैमिली कोर्ट्स, तो फैमिली कोर्ट के ऊपर जो है वो एक आपका क्वेश्चन बन सकता है कि भाई फैमिली कोर्ट का, का कंपोजिशन क्या है, इसकी पावर्स क्या हैं, इसके काम जो इसके फंक्शंस हैं वो क्या क्या हैं। यूनिफॉर्म सिविल कोड पे तो एक शॉर्ट क्वेश्चन आप तैयार करके जाएं। तो इस तरह से बच्चों जो हमारी फिफ्थ यूनिट है, इस फिफ्थ यूनिट की अगर हम बात करें तो फिफ्थ यूनिट के अंदर हमारे पास आप देखिएगा Hindu minority and guardianship act दिया हुआ है स्पेशली। तो यहाँ पे अगर आप guardians, specially natural guardians, de facto guardians अगर आप करके जाते हैं, सेम पावर से लगभग इनकी कोई ज्यादा चेंज आपको नहीं मिलेगा। तो ये एक क्वेश्चन आपको बहुत अच्छा मिल सकता है।
अब हम ओवरऑल बात करें बच्चों, तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो ऐसे सिचुएशन के अंदर आप देखिएगा हमारे पास जो टोटल अगर हम फिफ्थ यूनिट्स की तक की बात करें तो हमारे पास जो टोटल क्वेश्चंस बनेंगे, फर्स्ट यूनिट के अंदर आपके पास सोर्सेज का और कर्ता का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। सेकंड यूनिट के अंदर आपका हिंदू मैरिज एक्ट 1955 है, वहां पे मैरिज की कंडीशंस और डाइवोर्स का क्वेश्चन आपके पास बहुत अच्छा है। थर्ड यूनिट की अगर हम बात करें तो हिंदू सक्सेशन एक्ट में जो हिंदू मेल है, हिंदू पुरुष, उसके मरने पे संपत्ति कैसे जाएगी, ये आप अच्छा एक क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। फोर्थ यूनिट के अंदर आपके पास अडॉप्शन और मेंटेनेंस दो क्वेश्चन आपके बनते हैं और दोनों क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल सकते हैं, एक 15 में मिलेगा तो दूसरा 7 में मिल जाएगा। फिफ्थ यूनिट के अंदर अगर आप पार्टीशन अभी टाइम कम है, अगर नहीं कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं है, अदरवाइज आपका जो टाइप्स ऑफ गार्जियंस है और उसमें स्पेशली जो natural guardian, de facto guardians है, इनकी पावर्स क्या हैं, ये एक क्वेश्चन आप तैयार कर लें। फैमिली कोर्ट पे भी आपको मैटर मिल सकता है, अगर आपके पास टाइम अवेलेबल है तो आप वो भी कर लें। अदरवाइज फिफ्थ यूनिट के अंदर आपको natural guardian, de facto guardian, इनके पावर्स क्या हैं, ये आपको अच्छे से करना है। उम्मीद करता हूं कि आपको इनमें से कुछ क्वेश्चंस, अच्छे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। कॉन्स्टिट्यूशन के जो हमारे दोनों पेपर हैं बच्चों, उसकी वीडियोस भी मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुका हूं, तो वो भी आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए। Thank you, thank you very much.